नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर mcxsuregain के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे कैसे इंडिकेटर के साथ Algo Trading करने की, जो कि अपने आप में 10-15 Indicators का कॉम्बिनेशन है। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने। हमने एक इंडिकेटर बनाया है जिसमें हमने काफ़ी सारे बेसिक Indicators को डाल दिया है। कई बार क्या होता है कि बहुत सारे ट्रेडर्स जो कॉम्बिनेशन ऑफ Indicators पे काम करते हैं उनको स्ट्रेटजी डेवलप करवाने में बड़ी प्रॉब्लम आती है, क्योंकि तीन इंडिकेटर चार Indicators को एक साथ कोड करवाना थोड़ा सा लेंथी काम हो जाता है और फिर जो डेवलपमेंट की जो कॉस्ट हम लोग बताते हैं वो लोग वो बियर नहीं कर पाते क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। तो इस सब चीज़ के सॉल्यूशन के लिए हमने एक इंडिकेटर बनाया है जिसका नाम हमने रखा है मल्टी इंडिकेटर। उसके अंदर हमने काफ़ी सारे इंडिकेटर डाले हैं, जैसे कि moving average crossover, three moving average crossover, RSI, MACD, Bollinger band और भी काफ़ी सारे इंडिकेटर जो बेसिक इंडिकेटर होते हैं जैसे ADX, ATR, इस तरीके के काफ़ी सारे Indicators को हमने वहाँ पर डाल दिया है ताकि यूज़र्स को अपना इंडिकेटर का कॉम्बिनेशन बनाने में प्रॉब्लम ना आए। मान लीजिए आप आरएसआई और मूविंग एवरेज दोनों के कॉम्बिनेशन पे ट्रेड करना चाहते हैं, या फिर आप चाहते हैं कि आरएसआई और एमएसीडी के कॉम्बिनेशन पे ट्रेड हो, यानी कि जब दोनों के दोनों स्ट्रैटेजीज में कोई सिग्नल बने तो जब दोनों में कंफर्मेशन आए तो ट्रेड हो। इससे काफ़ी सारा फिल्ट्रेशन, लोग कहते हैं कि उनके उनकी स्ट्रैटेजी में फेक सिग्नल्स का फिल्ट्रेशन हो गया। तो इस तरीके से अगर आप Algo Trading करना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। मैं आशा करूंगा वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको सब चीज़ समझ में आ पाए। और ये वीडियो टोटल हम जो बना रहे हैं वो ऑटोमेटिक ट्रेडिंग के बारे में, यानी कि Algo Trading के बारे में है, तो वैसे भी आपको वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले जो व्यूअर्स पहली बार वीडियो को देख रहे हैं मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर जो आपको देखने को मिलेगा वो आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। और जो हमारे रिटर्निंग कस्टमर्स हैं मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ लाइक कीजिए वीडियो को, कमेंट कीजिए अपने और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ जो कि Algo Trading करना पसंद करते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
तो दोस्तों ये है Algo Crab की वेबसाइट www.algocrab.com पर आपको जाना होगा। इस वेबसाइट का काम ये है दोस्तों कि ये ब्रिजिंग का काम करती है और आपके Charting Platform से सिग्नल को उठाकर आपके Trading Platform तक पहुंचाती है। तो इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको छः दिन का फ्री ट्रायल मिलता है। आप अगर पहली बार आए हैं तो साइन अप करना होगा आपको, अगर आप ऑलरेडी यूज़र हैं तो आप लॉगिन कर सकते हैं। मेरे पास ऑलरेडी अकाउंट है तो मैं यहाँ पर लॉगिन के बटन को प्रेस करता हूँ। यहाँ पर डिटेल आ रही है, मैं लॉगिन करता हूँ। लॉगिन करने के बाद ये दोस्तों डैशबोर्ड दिखता है। इस डैशबोर्ड पे बहुत सारी चीज़ें हैं, बाकी सारी चीज़ों के बारे में मैं ऑलरेडी काफ़ी सारे वीडियोस में बता चुका हूँ। आज अभी मुद्दे पे बात करते हैं, जो हम इंडिकेटर जिसके बारे में हमें काम करना है उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ।
तो यहाँ पर जब आप दोस्तों जाते हैं ब्रिज टूल में, तो यहाँ पर आपको मिलता है मार्केट प्लेस का ऑप्शन। यहाँ से हमें सबसे पहले इंडिकेटर को डाउनलोड करना है जो हमें MT4 में इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम डाउनलोड करेंगे यहाँ पर मल्टी इंडिकेटर को। ये मल्टी इंडिकेटर मैंने डाउनलोड किया, ये डाउनलोड के सेक्शन में अभी दिखा रहा है। अब ये इंडिकेटर डाउनलोड करने के बाद हमें पेस्ट करना होगा मेटा ट्रेडर 4 में। जिन लोगों को मेटा ट्रेडर 4 के बारे में नहीं पता, मैं उनको बता देता हूँ। मेटा ट्रेडर 4 एक ट्रेडिंग कम Charting Platform है जिसको फॉरेन मार्केट्स में यूज़ किया जाता है ट्रेडिंग करने के लिए, और इंडियन मार्केट को इसको हम सिर्फ चार्टिंग के लिए यूज़ करते हैं। कई बार काफ़ी सारे ट्रेडर्स या काफ़ी सारे कस्टमर्स हमें फ़ोन करके ये बोलते हैं कि हमें ट्रेडिंग करना है MT4 के अंदर। दोस्तों मैं एक बहुत अच्छी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर देना चाहता हूँ कि MT4 के अंदर इंडियन मार्केट की जो लोग ट्रेडिंग करवाते हैं MT4 या MT5 के अंदर, वो सब दो नंबर की ट्रेडिंग होती है, वो जेन्युइन ट्रेडिंग नहीं होती है, ठीक है। उसमें आपके पैसे फंस सकते हैं, कई बार आपको नुकसान हो सकता है, तो आप इन चीज़ों में ना पड़ें। अगर आप इंडियन मार्केट में काम करते हैं तो आप ट्रेडिंग अकाउंट जो यूज़ करें वो ब्रोकर का ही, जो कि रेगुलेटेड ब्रोकर हैं उन्हीं का यूज़ करें, जैसे कि आपका Zerodha है, Alice blue है, एंजल है, ठीक है। इन इन्हीं के यानी कि इंडियन ब्रोकर जो रेगुलेशन में आते हैं उन्हीं को यूज़ करें और किसी ब्रोकर को यूज़ ना करें। तो चलिए अब वीडियो में वापस आते हैं, ठीक है। मल्टी इंडिकेटर हमारा डाउनलोड हो गया। अब यहाँ पर मैंने मेटा ट्रेडर 4 इंस्टॉल किया हुआ है। अगर आपके पास मेटा ट्रेडर नहीं है तो आप यहाँ पर डाउनलोड्स में जा सकते हैं हमारी वेबसाइट पे। यहाँ पर आपको MT4 का सबसे पहला डाउनलोड का ऑप्शन मिलता है, इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करके जब आप रन करेंगे तो इस तरीके से ये प्लेटफॉर्म खुल जाएगा। अब इसमें क्या है, डिफ़ॉल्ट फॉरेक्स मार्केट का डेटा आता है। इंडियन मार्केट का जो डेटा फीड है जो चार्टिंग के लिए हम यूज़ करते हैं, उस डेटा को यूज़ करने के लिए आपको हमें कॉल करना होगा। नीचे दिए हुए नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं, हम आपको डेमो आईडी पासवर्ड दे देंगे जिनको आप यूज़ कर सकते हैं और आगे का काम कर सकते हैं। तो जब आपका MT4 यहाँ पे लॉगिन हो जाता है तो आप देखेंगे नीचे ना आपको यहाँ पर ग्रीन और रेड कलर की बार दिखाई दे रही है। जब ये आपको इस तरीके से बाहर दिखने लगे तो समझ जाइएगा कि आपका अकाउंट जो MT4 का वो लॉगिन हो गया है, ठीक है। उसके बाद एक सेटिंग हमें करनी होगी, वो टूल्स पे जाने वाली। टूल्स पे जाना है हमें और ऑप्शंस पे जाना है। यहाँ पर हमें ये अलाउ DLL जो कर रखा है मैंने, ये हमें ज़रूर करना है। अगर ये नहीं किया तो ट्रेडिंग नहीं होगी, ठीक है। अब जो इंडिकेटर हमने डाउनलोड किया था उसे हमें पेस्ट करना होगा। पेस्ट करने के लिए हमें फाइल पे जाना है, ओपन डेटा फोल्डर में जाना है। यहाँ पे फाइल में गए, ओपन डेटा फोल्डर में गए। ओपन डेटा फोल्डर में जब हम जाएंगे तो यहाँ पर MQL का ऑप्शन आता है और यहाँ पर Indicators का ऑप्शन आता है। इस फोल्डर में हमें उसे पेस्ट करना होगा। यहाँ पे राइट क्लिक किया, शो इन फोल्डर पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद जैसे ही हम इसको कॉपी करेंगे तो यहाँ पर हमें इस तरीके से पेस्ट कर देना है इसको, ठीक है। ये मैंने पेस्ट कर दिया, आप देख सकते हैं मल्टी इंडिकेटर पेस्ट हो गया। यहाँ पर जाने के बाद हमें यहाँ पे राइट क्लिक करके रिफ्रेश का बटन दबाना होगा। जैसे ही रिफ्रेश दबाएंगे देखो आप यहाँ पे वो दिखने लगा है। यहाँ तक का प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद आपको चार्ट लगाना है और जो भी आपको इंडिकेटर यूज़ करना है उस इंडिकेटर का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। किस तरीके से करना है वो मैं बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले आपको मैं ये बताता हूँ कि किस तरीके से हमें सिंबल क्रिएट करना है जिसमें हमें ट्रेड करना है। तो सबसे पहले हमें जाना होगा MT4 bridge पे। यहाँ पर काफ़ी सारे सिंबल्स मैंने क्रिएट करे हुए हैं। आपको भी नया सिंबल क्रिएट करना है तो आप नया सिंबल क्रिएट करेंगे, लेकिन सिंबल क्रिएट करने से पहले हमें जाना होगा ऑथेंटिकेशन में और यहाँ पर हमें अपने ब्रोकर की डिटेल डालनी होगी। काफ़ी सारे ब्रोकर यहाँ पर अवेलेबल हैं, आप देख सकते हो five Paisa, Alice Blue, Angel, Basant, Enrich, Fyers, Indira Securities, Master Trust, Samco, Trust Line, Trade Smart, Zebu and Zerodha. तो जो भी आपका ब्रोकर है वो आप सिलेक्ट करिए, उसकी क्रेडेंशियल्स डालिए। अलग अलग ब्रोकर की अलग अलग क्रेडेंशियल्स यहाँ पे मान्य होती हैं। जैसे अगर आप फाइव पैसा पे क्लिक करेंगे तो आपसे client ID, password, date of birth मांगेगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पर आ, और कोई ब्रोकर यूज़ करते हैं, जैसे आप फायर्स यूज़ करते हैं तो फायर्स में आपको ऐप आईडी, ऐप सीक्रेट मांगेगा जो आपको फायर्स के डैशबोर्ड से मिलेगी। उसके लिए डैशबोर्ड डॉट फायर्स डॉट इन पे जाना होता है। तो इस तरीके से अलग अलग ब्रोकर्स की अलग अलग रिक्वायरमेंट्स होती हैं। अभी हमारा ब्रोकर Zerodha, हमने Zerodha सेलेक्ट कर दिया, ये हमारी डिटेल यहाँ पे आ रही है। नीचे जाके गेट एक्सेस टोकन पे क्लिक करना होगा, उसके बाद आपको वैलिडेट टोकन पे क्लिक करना होगा। जैसे आप वैलिडेट टोकन पे क्लिक करेंगे एक्सेस टोकन वैलिड लिखाएगा। एक्सेस टोकन वैलिड का मतलब अब आपकी ट्रेडिंग सक्सेसफुली हो जाएगी ऑटोमेटिक ट्रेडिंग के थ्रू, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर आके ये हमने काम कर दिया। उसके बाद हमें जाना है MT4 bridge में और जहाँ पर हमें करना है एक सिंबल क्रिएट। जिस भी सिंबल में हमें ट्रेड करनी है, मान लीजिए हमें निफ्टी में ट्रेड करनी है तो हम यहाँ पे निफ्टी लिखेंगे और निफ्टी से रिलेटेड सारे सिंबल यहाँ पर आ गए हैं, देख सक देख सकते हो आप, ठीक है। अब हमें करना है निफ्टी फ्यूचर, तो हम निफ्टी फ्यूचर सेलेक्ट करेंगे। निफ्टी फ्यूचर में हमको दिसंबर, फरवरी और जनवरी के फ्यूचर दिख रहे हैं। दिसंबर फ्यूचर सेलेक्ट करना है, दिसंबर फ्यूचर सेलेक्ट करके हमने यहाँ पे किया तो यहाँ पर एक कार्ड बना गया। इस कार्ड पर रेड कलर का डॉट आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे, स्टार्ट का बटन है वो। अब ये ब्लैक हो गया, ब्लैक हो गया मीन्स अब आपकी ऑटो ट्रेडिंग स्टार्ट हो गई है। अब यहाँ पर हमें इंस्ट्रूमेंट की और यूज़र की मिल रहे हैं, इनको हमें इंडिकेटर में डालना पड़ेगा। तो इनको हम किस तरीके से डालेंगे उसके बारे में जानकारी लेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं इंडिकेटर को इस्तेमाल कैसे करना है, ठीक है। तो इंडिकेटर को इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले इस पर क्लिक करना होगा, डबल क्लिक। उसके बाद ये इनपुट्स आ गए। अब देखिए मैं आपको इनपुट्स के बारे में बताता हूँ। इनपुट्स में सबसे पहले आप देखिए कि सबसे ऊपर जो आपको ऑप्शन मिल रहा है वो मिल रहा है दोस्तों मूविंग एवरेज की सेटिंग का। एम मूविंग एवरेज में टू मूविंग एवरेज करना है या थ्री मूविंग एवरेज करना है, यहाँ पर ट्रू फॉल्स दिए हुए हैं, ठीक है। अगर आप दो मूविंग एवरेज करना चाहते हैं तो आप इसको ट्रू कर देंगे। अगर आप तीन मूविंग एवरेज क्रॉस ओवर पे यूज़ करना चाहते हैं तो आप नीचे वाली को ट्रू करेंगे। उसके बाद तीनों मूविंग एवरेजेस के पीरियड हैं, आप अपने हिसाब से पीरियड सेट कर सकते हैं। उसके बाद मूविंग एवरेज का टाइप है, one means exponential, zero means simple, two means smooth और थ्री मीन्स लीनियर वेटेड। जो भी आपको लगाना है, अभी यहाँ पर जो सेटेड है वो है मूविंग एवरेज जो एक्सपोनेंशियल वाली, ठीक है। तो उसके बाद नीचे ऑप्शन आता है बॉलिंगर बैंड का। तो बॉलिंगर बैंड में जो भी आपको सेटिंग करनी है वो सेटिंग के ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं। नीचे पैराबोलिक सार है, पैराबोलिक सार की सेटिंग है, हाइकन आशी पे यूज़ करना है तो हाइकन आशी की सेटिंग है, आरएसआई की सेटिंग है, सीसीआई यानी कि कमोडिटी चैनल इंडेक्स की सेटिंग है, स्टोकेस्टिक की सेटिंग है, एमएसीडी की सेटिंग है, ओएसएमए है, मोमेंटम इंडिकेटर है, एडीएक्स है, एटीआर है, फोर्स इंडेक्स है, एलिगेटर है, गेटर ऑसिलेटर है, उसके अलावा विलियम्स परसेंटेज रेंज है, डीमार्क इंडिकेटर है और उसके नीचे Algo Trading की सेटिंग है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे कुछ ना कुछ चीज़ें सेट कर देते हैं जिसके हिसाब से हमें एरो चाहिए। अब मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ और बताता हूँ दोस्तों, अगर आप किसी एक पर्टिकुलर इंडिकेटर को ट्रू करते हैं तो ये एक इंडिकेटर के हिसाब से काम करेगा। वहीं आप अगर दो Indicators को ट्रू कर देते हैं तो ये दोनों इंडिकेटर के कॉम्बिनेशन पे काम करेगा, यानी कि जब ही दोनों इंडिकेटर में बाय का सिग्नल रहेगा तब आपको बाय का ट्रेड आएगा, जब दोनों ही इंडिकेटर में सेल का सिग्नल रहेगा तब आपको सेल का ट्रेड आएगा। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि अगर आपको सिंगल इंडिकेटर पे काम करना है किसी भी आरएसआई पे, बोलिंगर बैंड के, पैराबोलिक सार पे, तो आप यहाँ पर सिंगल को ट्रू करेंगे। अगर आपको दो के कॉम्बिनेशन में काम करना है तो आप दोनों को ट्रू करेंगे। अब मैं यहाँ पर आपको Indicators भी लगा के दिखाऊंगा और साथ ही साथ आपको ये भी दिखाऊंगा किस तरीके से बाय के सिग्नल बने हैं। तो यहाँ पर देखिए, मान लीजिए मैं सबसे सिंपल यानी कि टू मूविंग एवरेज क्रॉसओवर को ट्रू करता हूँ और यहाँ पे मैं मूविंग एवरेज का पीरियड जो है पहला लगाता हूँ फोर्टीन और दूसरा लगाता हूँ ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अब मैंने चौदह और पच्चीस पीरियड की मूविंग एवरेज को ट्रू कर दिया, साथ ही साथ मान लीजिए मैं पैराबोलिक सार को भी ट्रू कर देता हूँ। तो अब हमें जो सिग्नल मिलेगा दोस्तों बाय और सेल का, वो पैराबोलिक सार और यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन था हमारा moving average, two moving average, चौदह और पच्चीस की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और पैराबोलिक सार के कॉम्बिनेशन में मिलेगा। इसके अलावा और भी कोई आप ट्रू करना चाहते हो तो कर सकते हो, उसके हिसाब से सिग्नल आपको दिखेंगे। मैं आपको डेमो के लिए सिर्फ दो ही दिखा रहा हूँ और मैं आपको चार्ट में वही सेम इंडिकेटर लगा के भी दिखाऊंगा कि एरो एज इट इज़ आया है नहीं आया। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए ऑटो ट्रेडिंग की सेटिंग में आपका टेक प्रॉफिट ऑन है, यानी कि टारगेट ऑन। अगर आपको टारगेट लगाना है तो आप इसको फॉल्स की जगह ट्रू कर सकते हो और टारगेट के पॉइंट्स लिख सकते हो। स्टॉप लॉस ऑन यानी कि आपको स्टॉप लॉस लगाना है तो इसको ट्रू कर सकते हो, उसके पॉइंट्स लिख सकते हो। यहाँ पे मुझे अपनी डिटेल डालनी होगी तो मैं यहाँ पे अपनी Algo Crab की डिटेल डालूंगा। आपको भी अपने Algo Crab की लॉगिन आईडी और पासवर्ड यहाँ पे डालना है। इससे ऑथेंटिकेट होता है कि आप Algo Crab के कस्टमर हैं या नहीं है और आपका सब्सक्रिप्शन चालू है या नहीं है। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पे यूज़र की और इंस्ट्रूमेंट की डालनी है, वो हमें मिलेगी हमारे प्लेटफॉर्म से। ये मैंने यूज़र की कॉपी की और इसको मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। यहीं मैंने अपनी इंस्ट्रूमेंट की मुझे पेस्ट करनी है, इसको भी मैंने यहाँ से कॉपी किया और पेस्ट किया। अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, अगर आप चाहते हैं कि बार-बार आपको ये सेटिंग ना करनी पड़े, बार-बार आपको ये चीज़ें ना करनी पड़े, तो आप क्या कीजिए, इंस्ट्रूमेंट की क्या है ना अलग-अलग होती है सिंबल्स की, उसको आप डिलीट करिए और उसके बाद यहाँ पे सेव कर, सेव का बटन दबाइए। सेव का बटन दबाने के बाद आप यहाँ पे सेटिंग में इसको सेव कर दीजिए किसी भी नाम से। यहाँ पे जैसे मैंने इसको लिख दिया मल्टी इंडिकेटर।
ठीक है, मैंने मल्टी इंडिकेटर लिख दिया और उसको सेव कर दिया। अब क्या है कि अगर मैं यहाँ पे जाके इसको वापस हटा भी देता हूँ और दोबारा से मल्टी इंडिकेटर पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर अगर मैं इसको लोड पे जाके ये चीज़ लगाता हूँ मल्टी इंडिकेटर, तो सारी सेटिंग मेरी वापस आ जाएंगी। ठीक है, जो मैंने ट्रू करी थी, जो फॉल्स करी थी, इस तरीके से आप इनको सेट कर सकते हो। तो आपको सिंगल क्लिक बटन क्लिक से आपका काम बन जाएगा, आपको बार बार सारी सेटिंग्स और सारी चीज़ें नहीं करनी पड़ेंगी, सिर्फ इंस्ट्रूमेंट की आपको पेस्ट करनी होगी। अब अगर आप ट्रेड करते हैं निफ्टी, बैंक निफ्टी या किसी सिंबल में, तो आपको सबसे पहले उसका चार्ट लगाना होगा। तो सबसे पहले मैं उसका चार्ट लगा के आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, निफ्टी फ्यूचर का चार्ट है, इसको जितने भी मिनट के टाइम फ्रेम पे लगाना, ऊपर ऑप्शन दिया हुआ है पाँच मिनट पंद्रह मिनट, जितने भी आपको लगाना लगा सकते हो। उसके बाद हम मल्टी इंडिकेटर पे क्लिक करेंगे, उसके बाद हम लोड करेंगे अपनी सेटिंग मल्टी इंडिकेटर वाली, और इसके बाद हम यहाँ पे नीचे आके पेस्ट कर देंगे। अब एक चीज़ मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बताना चाहता हूँ, जो बहुत ज़्यादा लोग गड़बड़ करते हैं, ऑर्डर टाइप में यहाँ पे N R M L, C N C और एम I S है। आप सभी को बता दूं कि अगर आप कैश में ट्रेड करते हो तो आपको सी एन सी यूज़ करना है और किसी केस में आपको सी एन सी यूज़ नहीं करना है। कई बार लोग क्या करते हैं, निफ्टी में भी सी एन सी लगा देते हैं, उसकी वजह से उनका ट्रेड नहीं होता, फिर वो दो तीन दिन उनके ख़राब चले जाते हैं, फिर बोलते हैं कि हमारा ट्रेड नहीं हुआ, दो तीन दिन डेमो के वेस्ट हो गए। तो ये चीज़ ध्यान रखो, एम I S या नॉर्मल कर लो अगर आप फ्यूचर में ट्रेड करते हो तो। अगर आप कैश में आपको पोजिशनल ट्रेडिंग करनी है तो ही आपको सी एन सी यूज़ करना है, अदरवाइज एम I S use कर सकते हो। ठीक है, तो अब मैं यहाँ पे एन आर एम एल यूज़ करता हूँ और यहाँ पे क्वांटिटी जो मुझे डालनी है वो मेरे को डालनी है निफ्टी की क्वांटिटी जो है फिफ्टी। ठीक है, यहाँ पे मैंने फिफ्टी क्वांटिटी डाल दी। बाकी सारे ऑप्शंस भी हैं बी ओ सी ओ के। अभी बी ओ सी ओ अलाउड नहीं हो रहा, ब्रोकर तो देते नहीं है ज़्यादा ब्रैकेट ऑर्डर कवर ऑर्डर, तो उसके बारे में मैं आपको ज़्यादा जानकारी नहीं दे रहा हूँ। सिंपल नॉर्मल रेगुलर और रेगुलर ऑर्डर मारेंगे और इसको हम ओके करेंगे। ठीक है दोस्तों, मैंने इसको अप्लाई कर दिया। अब ये अप्लाई करने के बाद हमें कुछ डिटेल्स दिखा रहा है इस इंडिकेटर के बारे में, जैसे बाय का एंट्री कब आया था, सेल का एंट्री कब आया था। ये देखिए आप लेफ्ट साइड में आपको ये चीज़ दिख रही होंगी। ठीक है, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिख जाएंगी लेफ्ट साइड में। ठीक है, ये देखिए सारी चीज़ें दिख रही है कि टोटल पी एन एल कितने पॉइंट्स का है, कब आया है, कब, इन्फॉर्मेशन यहाँ पर अवेलेबल है। अब यहाँ पर ये एरो जो बन रहे हैं इनके बारे में आपको बताता हूँ मैं कि अगर मैं यहाँ पे इंडिकेटर लगाता हूँ, देखिए मूविंग एवरेज का इंडिकेटर हमने चौदह पीरियड का यूज़ किया था एक एक्सपोनेंशियल, और एक हमने यूज़ किया था ट्वेंटी फाइव पीरियड का, साथ ही हमने यूज़ किया था पैराबोलिक सार।
तो दोस्तों आप देख सकते हो कि जहाँ पे पैराबोलिक सार बाइंग में है और यहाँ पे ये देखो ये जो सिग्नल आया है इसमें क्या है, पैराबोलिक सार भी बाइंग कंडीशन में है और मूविंग एवरेज भी बाइंग कंडीशन में है। तो यहाँ पे इस तरीके से बाय का सिग्नल आया है। उससे पहले जहाँ सेल का सिग्नल आया है वहाँ पर भी आप देख सकते हो कि पैराबोलिक सार और ये दोनों एक ही डायरेक्शन में थे। उससे पहले के बाइंग सिग्नल में भी आप देख सकते हो कि एक ही डायरेक्शन में थे। तो इस तरीके से ये दो कॉम्बिनेशन, दो इंडिकेटर का मैंने कॉम्बिनेशन लगाया। ऊपर राइट हैंड साइड पर अगर आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कौन कौन से इंडिकेटर मैंने लगाए हैं, उसके बारे में जानकारी भी दी हुई है। एक्यूरेसी वगैरह यहाँ पे आप देख सकते हैं 32% की एक्यूरेसी आ रही है। अगर आप पैराबोलिक सार और इसको यूज़ करते हो प्रॉफिट आपका ट्रू 93 पॉइंट्स का हो जाता है। ठीक है, एरो टू एरो का प्रॉफिट है ये। अगर आप प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, टारगेट और स्टॉप लॉस लगा के चलेंगे तो ये वेरी करेगा उस हिसाब से। ठीक है दोस्तों, तो ये था कि किस तरीके से ये इंडिकेटर काम करता है। आप दो की जगह तीन इंडिकेटर, चार इंडिकेटर, पांच इंडिकेटर, जितने मर्जी का कॉम्बिनेशन लगा सकते हो। ऑटो ट्रेडिंग करके मैं आपको इसलिए नहीं दिखा रहा क्योंकि इस इंडिकेटर को मैं कितना भी फास्ट करूं बहुत जल्दी ऑटो ट्रेडिंग नहीं हो पाएगा। मतलब इस वीडियो में तो मैं आपको दिखा नहीं पाऊंगा। हालांकि मैंने आपको पिछले वीडियोस में काफ़ी सारे इंडिकेटर्स का दिखाया है ऑटोमेटिक ट्रेडिंग करके कि किस तरीके से होता है, लाइव ट्रेड कैसे अकाउंट में दिखता है, कैसे देख सकता है। उसके लिए मैं आपको वीडियो का लिंक दे दूंगा। अभी वीडियो जब खत्म होगा तो आपको वीडियो का लिंक दिख जाएगा, आप वहां पर जाके क्लिक करके पिछले वीडियोज़ में देख सकते हो किस तरीके से ऑटोमेटिक ट्रेड हुआ था। सुपर ट्रेंड पर मैंने करके दिखाया था और मूविंग एवरेज क्रॉसओवर के भी लेटेस्ट वीडियो में दिखाया था, पिछले वीडियो को आप जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों ये था इसमें कि मल्टी इंडिकेटर को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे ट्रेडर्स के लिए ये मदद करेगा जो कि नॉर्मल इंडिकेटर्स का कॉम्बिनेशन बना के यूज़ करते हैं। सिंपल आप थाउजेंड प्लस जीएसटी का अमाउंट पे करके हमारे इस इंडिकेटर को इस्तेमाल कर सकते हो, आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगा यूज़ करने में। बहुत ही ज़्यादा ईजी और यूज़र फ्रेंडली है। जैसे कि मैंने आपको इस वीडियो में पूरा का पूरा ट्यूटोरियल बताया है कि किस तरीके से ये काम करेगा। तो आप इसको यूज़ करिए, छः दिन का ट्रायल लीजिए, आपको अच्छा लगेगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आता है तो नीचे दिए हुए नंबर्स पे कॉल कर दीजिएगा, आपको प्रॉपर सपोर्ट दी जाएगी। सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर शाम को साढ़े पाँच बजे तक हम ऑफिस में अवेलेबल होते हैं। उस बीच अगर आप कॉल करेंगे तो आपकी कॉल ज़रूर पिक होगी और आपको ज़रूर आपको सब सपोर्ट दिया जाएगा। तो दोस्तों चलिए मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Bye bye, take care and happy trading.